17 दिसंबर 2023 हम लोग हैं अभी Sissu के अंदर और ये सुबह का आज मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं हम Sissu लेक के ऊपर मॉर्निंग वॉक करते हुए। सुबह की सैर बहुत अच्छी होती है सेहत के लिए, लेकिन अगर ये सैर आपकी किसी ऐसी जगह पे हो जो कि लोगों की ड्रीम डेस्टिनेशन हो, बहुत से लोग ऐसे ही जो है एडवेंचर का, ऐसी चीज़ों का केवल इमेजिन कर पाते हैं। हम लोग बहुत लकी हैं जो ऐसी सुंदर जगह पे रह रहे हैं। डेली ऐसी सुंदर सुंदर जगह पे हमारा आना होता है। ये देखिए आप Sissu लेक जो कि पूरी जमी हुई है अभी कम्प्लीटली। अभी इसके अंदर ही मैं चलता जा रहा हूँ, बिल्कुल लेक के सेंटर में हूँ मैं। ये देखिए, आप भी ऐसे एडवेंचर का मज़ा ले सकते हैं। उसके लिए आपको केवल Manali का प्लान बनाना है। Manali से लगभग 40 किलोमीटर आपको चलना है और आप पहुंच जाते हैं Sissu लेक के पास। और Sissu लेक के अंदर अगर आप अर्ली मॉर्निंग आते हैं तो ये लेक आपको पूरी तरीके से जमी हुई मिलेगी और खूब सारी यहाँ पे आप मस्ती कर सकते हैं, स्कीइंग कर सकते हैं यहाँ पे बिना किसी इक्विपमेंट के, बिना किसी डर के। दोपहर को तो इसका पानी जो है थोड़ा थोड़ा जो है पिघलना शुरू हो जाता है, लेकिन अर्ली मॉर्निंग जब आते हैं तो पूरी तरीके से जमी हुई है। आप बिना किसी डर के खूब सारी मस्ती Sissu लेक के अंदर कर सकते हैं। और आज है अकेले नहीं आए, हमारे साथ एक फैमिली है जो कि Manali का ट्रिप इन्होंने प्लान किया था। कल हम लोग कोकसर गए थे, कोकसर की वीडियो में शायद देखा होगा, अभी वो भी दिखाता हूँ मैं कितनी मस्ती वो कर रहे हैं इस लेक के पास। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ अभी Sissu के अंदर snow कितनी बची है। तो ये देख रहे हैं अभी सनराइज Sissu के अंदर हो रहा है। बहुत ही सुंदर ये नज़ारा होता है। अगर आप यहाँ पे सुबह जल्दी आते हैं, दिन के टाइम तो इतने ज़्यादा टूरिस्ट होते हैं कि आप यहाँ पे ज़्यादा मस्ती नहीं कर सकते और दिन के टाइम ये लेक जो है पिघलना भी चालू हो जाती है। बट अगर आप लोग अर्ली मॉर्निंग आते हैं तो आप ले सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्कीइंग का मज़ा। ये देख सकते हैं भैया बिना किसी इक्विपमेंट के यहाँ पे स्कीइंग कर रहे हैं अभी Sissu लेक के अंदर। ये देखिए अभी किसी तरह का यहाँ पे डर नहीं है, खूब सारी मस्ती यहाँ पे की जा सकती है। और ये देखो भैया खूब सारी अपने बचपन के दिनों की यादों को ताज़ा करते हुए अभी।
और ये अभी पीछे से भाभी जी आ रहे थे, गिर गए हैं। और भैया चिल्ला रहे फोटो खींचो, फोटो नहीं हमने पूरी वीडियो बना ली है। तो यहाँ पे स्लिप होते हैं बहुत ज़्यादा। कल आपको जाइंट स्विंग पे बहुत ज़्यादा मजा आया था भाभी जी, अभी फिसल के कैसा लगा? कितने रुपए का सिक्का पड़ा था जो उठाने के लिए आपने जंप लगाई? दस रुपए के सिक्के के लिए देखो इतना ज्यादा जो है।
जोखिम ले लिया भाई। आओ दिखाओ।
तो मम्मी को गिरता देख के कैसा लगा आपको?
गिरो नहीं, ऐसे से करो, ऐसे चलना नहीं है।
मम्मी को गिरता देख के कैसा?
सच बोलूं कि झूठ? नहीं गिरेंगे हम, सच में गिर बहुत मजा है।
नहीं झूठ बोल दो, नहीं तो डांट पड़ेगी मम्मी का। तो ये देखो आप भी यहाँ पे इस तरह की मस्ती कर सकते हैं Sissu के अंदर आके। Sissu अभी snow के लिए, फ्रेश snow के लिए आना सही नहीं है, लेकिन इस फ्रोजन लेक के ऊपर आके आप यहाँ पे खूब सारी मस्ती यहाँ पे आप कर सकते हैं। बहुत सारी मस्ती यहाँ पे कर सकते हैं आप। तो Sissu के बाद हम पहुँच चुके हैं अभी यांगले गांव में, जो कि गोंदला गांव के पास है। Sissu से लगभग 15 से 20 किलोमीटर दूर ये पड़ता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फ्रेश snow अभी है। ऊपर की माउंटेन्स के व्यू भी यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट है Manali से। और यहाँ पे कुछ लोग फोर बाई फोर गाड़ी लेके आए हैं, साथ में हमारे क्लाइंट शिव कुमार ले रहे हैं। अभी बर्फ़ में बैठे हुए हैं। ये कैसा लग रहा है भाई बर्फ़ में बैठ के आपको?
बहुत मज़ा आ रहा है।
बहुत मज़ा आ रहा है। और बर्फ़ बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है यहाँ पे, एकदम क्रिस्टल बने हुए हैं। और ये हमारे छोटू मैगी लेके आए। छोटू एक और मैगी लेके आओ।
जी साहब।
<laughs>
छोटू खुद खाएगा।
हाँ ये देखो अभी छोटू खुद, अभी छोटू मैगी खाएगा। पहाड़ों की मैगी आपने खाई होगी बहुत बार, लेकिन मम्मी से बनवा के पहली बार ये मैगी खा रहे हैं पहाड़ों में। ये फैसिलिटी केवल हमारे पास ही हो सकती है। चलो चेक करके बताओ जल्दी से कैसी लगी, कैसी लगी मैगी, बताओ जल्दी से टेस्ट करके।
नहीं, सबके पास हो सकती है जिनके पास मम्मी है।
बताओ अभी कैसी? अगर बोला अच्छी नहीं बनी, मम्मी डांटेंगे उधर से।
बहुत जो है।
बहुत अच्छी आवाज़ नहीं निकल रही ठंड के मारे। और ये जो हमारे भैया हैं, घूमने आए थे, भाभी जी को बहुत बहुत thank you.
अभी कुक बने हुए हैं।
ये पहाड़ों में हमें मैगी बना के खिला रहे हैं।
पहाड़ों की मैगी का अलग ही आनंद है, हैं?
आनंद आ रहा है।
ठीक है पूजा
मैदानों में तो बहुत खाई है।
पहाड़ों में मैगी आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन खुद से बना के अगर मैगी खानी है, ये देखो एक राउंड पूरा हो चुका है मैगी का, अभी ये दूसरे राउंड पे
हाँ।
चल रही है।
चल रही है।
इंतज़ार करिए ब्रेक के बाद मिलेगी।
हाँ जी, ब्रेक के बाद। और अभी ये मैगी के लिए बड़ी बेसब्री से इंतज़ार करते हुए गुरु
इंतज़ार हो रहा है।
लास्ट में देंगे।
नानक ट्रैवल संभाला गगन अरोड़ा जी, जो कि पूरा ट्रिप इन्होंने करवाया है इनका। तो कैसा लग रहा है गगन जी आपको यहाँ Manali में आके?
बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है, एंजॉय हो रहा है।
सिगरेट पी रहे हैं आप?
नहीं अभी पी चुके हैं।
ये धुआं कैसे निकल रहा है देखो।
ये भाप निकल रही है मुँह से ना।
अच्छा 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 अच्छा।
हाँ ठंड बहुत लग रही है मुझे।
अभी नहीं अभी नहीं।
तो भाभी जी कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका पहाड़ों में मैगी बनाने का?
अरे अरे बहुत मज़ा आ रही है इतनी <laughs> ठंडी ठंडी सी हवाएँ चल रही हैं और उसमें गरम गरम मैगी खा रहे हैं <laughs> सब लोग और मैं बना रही हूँ।
हाँ जी भैया, आपको पता था यहाँ पहाड़ों में आके भी भाभी जी को कुकिंग करनी पड़ेगी?
ये मुझे बाद में बताएँगे कि खाना बनवाने के लिए ले गए थे क्या?
<laughs>
तो आप भी बनवाते हो यहाँ भी बनवा दिए।
हाँ जी भैया को हो सकता है डांट पड़े, इसलिए ये जो है हेल्प करने में लगे हुए हैं।
इसलिए मैं हेल्प कर रहा हूँ।
और देख सकते हैं आप बहुत ही सुंदर यहाँ पे व्यू, और यहाँ पे पैराग्लाइडिंग भी अभी हो रही है आसमान में।
पैराग्लाइडिंग।
देखो
देख नहीं रही हाँ दिख रही है।
दिख रही है भाई, दिख क्यों नहीं रही, बहुत अच्छे से दिखेगी।
टैली करो टैली करो।
ये देखो बहुत अच्छी, बहुत अच्छे से यहाँ पे पैराग्लाइडिंग का लोग मजा ले रहे हैं और बहुत कम लोग अभी यहाँ पे पहुँचे हैं। तो पूजा जी, आप कोई फ्रेंड आपके Manali आना चाहे हमें रिकमेंड करोगे कि नहीं?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
आपकी मम्मी से मैगी बनवाई इसलिए।
ऑमलेट कितने का दे रहा है तो पता लगे यहाँ जो है आसमान पे रेट है।
नहीं मुझे मैगी खाने को मिली थी इसलिए। अब बनाए कोई भी।
और ये गगन जी बर्फ में विचरण करते हुए, और अभी भाभी जी भैया को कुकिंग पे लगा के खुद बर्फ के अंदर मस्ती कर रहे हैं। यहाँ पे इतनी अच्छी snow है, फ्रेश snow एकदम, कोई किसी भी एज का हो खुद को वो रोक नहीं पाएगा। और भैया और भाभी तो बहुत जिंदा दिल हैं, बहुत मज़ा आ रहा है इनके साथ ये पूरा ट्रिप करते हुए हमें।
बहुत मज़ा आ रहा है। एक बार दूर तक दौड़ को फिर देखो मज़ा।
अभी आपको दौड़ लगाएंगे ना, फिर सर्दी भी नहीं लगेगी।
पत्थर तक जाओ।
हाँ जी,
ठीक है। हाँ, चलो दौड़ो।
और ये देखो दोनों एक साथ दौड़ते हुए। तो बहुत सारी ऐसी मस्ती आप कर सकते हैं Manali के ट्रिप में। अगर आप लोग हमारे साथ ट्रैवल करते हैं, बहुत सारी मस्ती, बहुत सारे ऐसे पल मिलेंगे आपको जो आपको कोई और बिल्कुल किसी भी कीमत पे नहीं दिला सकता। बाकी जगह जाएंगे आप, इतने सारे टूरिस्ट होते हैं, तो कुछ अनएक्सप्लोर्ड प्लेसेस ऐसे हम लोग अपने ट्रिप में ज़रूर से ऐड करते हैं।
अब वीडियो तो ऑन ही नहीं था।
और ये देखो अभी दोबारा फिर से दौड़ लगानी पड़ेगी, वीडियो ऑन किए बिना ही दौड़ रहे थे।
लास्ट में ऑन हुआ जब। मैं।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी? पहाड़ों में मैगी खा के आपने बहुत सी रील्स बनाई होगी, लेकिन पहाड़ों में मैगी खुद से बना के खाना, ये एक्सपीरियंस आपको केवल हम लोग ही करवा सकते हैं। तो आप Manali का प्लान बनाइए, खूब सारी मस्ती आप Manali के अंदर कर सकते हैं। बहुत अच्छी आपको यहाँ पे snow मिलेगी। अभी Sissu, कोकसर सभी रास्ते खुले हैं, केवल रोहतांग पास क्लोज है। उसके अलावा आप कहीं पे भी किसी भी गाड़ी से कोई भी टू व्हीलर लेके आप लोग जा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और भी बहुत सारी Manali की ऐसी वीडियोस हम लोग आपके लिए लेके आते रहेंगे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो सुंदर सुंदर जगह है Manali की वो प्रमोट हो और जो यहाँ का टूरिज़्म है उसको एक नई दिशा मिले। जुलाई के बाद यहाँ का टूरिज़्म काफ़ी इफेक्ट हुआ था, लेकिन अभी टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो अभी तो क्रिसमस New Year आने वाला है, तो अगर आप लोगों को भीड़ से बचना है और एक कम बजट में अपना ट्रिप बनाना है तो अपना ट्रिप प्लान कीजिए आप पाँच जनवरी के बाद। जनवरी, फरवरी, मार्च में बहुत अच्छी snow आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों जल्द मिलेंगे हम किसी नई वीडियो के अंदर, किसी नई जगह पे, किसी नई अपडेट के साथ। अपना ख्याल रखिएगा।